Hello friends, welcome to your own channel Civils Taiyari. आज की कॉम्प्रिहेंसिव न्यूज़ एनालिसिस में आप सबका स्वागत है। कॉम्प्रिहेंसिव न्यूज़ एनालिसिस शुरू करने से पहले डेली आंसर राइटिंग चैलेंज के क्वेश्चंस को देखेंगे। पहला क्वेश्चन हमारा पेपर नंबर वन से है। Online education might be a wasted opportunity if strategic challenges changes are not made to realign the priorities and mobilize resources to enable equal access of education. तो क्वेश्चन कहता है कि ऑनलाइन शिक्षा एक व्यर्थ अवसर हो सकता है यदि शिक्षा का की समान पहुंच को सक्षम करने के लिए प्राथमिकताओं को पुनः स्थापित करने और संसाधनों को जुटाने के लिए रणनीति परिवर्तित नहीं की गई तो। दूसरा क्वेश्चन हमारा पेपर नंबर टू से है। आई एम सॉरी, ये पता नहीं क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो सेकंड वाले क्वेश्चन या थर्ड वाले क्वेश्चन में हिंदी सही से नहीं आ पा रही है। एनीवेज, सेकंड क्वेश्चन कहता है कि why there is a need for deterrence by punishment in high Himalayas. क्यों हमें जो है डिटरेंस बाय पनिशमेंट करना चाहिए चाइना की से संबंधित में, चाइना के संबंध में। तो देखिए, हमने बहुत सारी स्ट्रैटेजी चाइना के कंपैरिजन में लगा के देख ली है। फॉर एग्जांपल, हमने डोकलाम में डिटरेंस बाय डिनाइल यूज़ किया, हमने जो है चाइना के साथ साथ कंप्लायंस करने की कोशिश की, हमने पीस एग्रीमेंट्स करने की कोशिश की, बट हम 1962 से लेकर के आज तक चाइना की सलामी स्लाइसिंग स्ट्रैटेजी को काउंटर नहीं कर पाए हैं। तो ऐसे में एक जो नई स्ट्रैटेजी है जो जो कि है डिटरेंस बाय पनिशमेंट, इसको कैसे हम यूज़ कर सकते हैं और इसको यूज़ करके हम चाइना की जो ऑफेंसेस हैं उसको कैसे डाउनग्रेड कर सकते हैं, उसको हम देखेंगे। आज पहले हम सेकेंड वाले क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद हम फर्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है वो हम यहाँ से सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन का कहना है कि इंडिया को डिटरेंस जो है पनिशमेंट के रूप में क्यों परस्यू करना चाहिए हिमालयाज पे। देखिए, जो ongoing Sino Indian border crisis है उसने ये डिमॉन्स्ट्रेट किया है कि चाइना का जो आ, सलामी स्लाइसिंग की जो स्ट्रैटेजी है, इसको हम फिएट एकम्पली की स्ट्रैटेजी भी कहते हैं। कल मैंने आपको समझाया था कि सलामी स्लाइसिंग की स्ट्रैटेजी क्या होती है। उसको अगर हमें चेकमेट करना है तो हमें डिटरेंस बाय डिनायल की स्ट्रैटेजी को अपनाना पड़ेगा। डिटरेंस बाय डिनायल मतलब आप देखिए सलामी स्लाइसिंग की स्ट्रैटेजी क्या है। मान लीजिए ये टेरिटरी है, सलामी स्लाइसिंग में क्या होता है कि हम पहले ये वाली टेरिटरी निबल कर ली, फिर इसके बराबर वाली टेरिटरी निबल कर ली, फिर उसके बराबर वाली टेरिटरी निबल कर ली। अल्टीमेटली क्या होगा, ये पूरी टेरिटरी जो है चाइना की हो जाएगी। जैसे 1962 में किया उन्होंने, अक्साई चीन को जो है अप, अपने ऊपर जो है कब्जा बताते हैं। अभी वो कोशिश क्या कर रहे थे कि गलवान के अंदर जो है वो स्टेटस को चेंज कर सके, तो सलामी स्लाइसिंग की स्ट्रैटेजी जो है चाइना अपना रहा था।
इंडिया ने कैसे रिस्पॉन्ड किया? इंडिया ने डिटरेंस बाय डिनाइल की स्ट्रैटेजी को, अ, के रूप में रिस्पॉन्ड किया। तो अगेन ये कीवर्ड है आपके, ठीक है। कल मैंने आपको कीवर्ड्स बताए थे, सलामी स्लाइसिंग कीवर्ड था। अगेन सलामी स्लाइसिंग जो है चाइना की तरफ से स्ट्रैटेजिक रिस्पॉन्स था। इंडिया का रिस्पॉन्स क्या हुआ? Deterrence by denial. Deterrence by denial का मतलब क्या हुआ कि हमने इतना, डिटरेंस का मतलब होता है रोकना, डिनायल मतलब उनकी स्ट्रैटेजी को चेकमेट कर देना, फोर्स के थ्रू उनको जो है वो जो चाहते हैं वो ना करने देना, उसको कहा जाता है डिटरेंस बाय डिनायल। तो ये हमारी स्ट्रैटेजी जो है सक्सेसफुल रही है चाइना को स्टॉप करने में। उनका जो रोड और इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग हो रही थी ना भूटानीज टेरिटरी में, सेवनटीन, उससे जो है seventy three day long stand off हुआ था डोकलाम में 2017 में, और वहाँ पे हमने डिटरेंस बाय डिनायल की स्ट्रैटेजी को यूज़ किया था। अब देखिए वो हम डिटरेंस बाय डिनायल इसलिए हमारा सक्सेसफुल हो पाया क्योंकि इंडिया का जो ट्रूप मोबिलाइजेशन था वो इतना ज़्यादा था कि चाइना जो है, को, चाइना जो है अपने आप को संभाल नहीं पाया और वो इंडिया का, का जो कंट्रोल, जहाँ पे इंडिया को वो जो थ्रेटन कर रहा था कि हमारे सिलीगुड़ी कॉरिडोर को वो कंट्रोल कर सके, उसको हमने डिटर जो है सक्सेसफुली किया था। बीजिंग ने डोकलाम के लेसन को बहुत अच्छे से लर्न किया और इसीलिए इसने जो है एग्रेसिव और कोअर्सिव बार्गेनिंग टैक्टिक को करना शुरू कर दिया है। जहाँ पे इस बार जो है आपने देखा होगा कि डोकलाम की तरह यहाँ पे थोड़े सैनिक नहीं आए थे, चाइना इस बार जो है मासिव सैनिकों की ब्रिगेड लेकर के आया था। बेसिकली ये जो सारे कंटिंजेंट जो इन्होंने जो है भेजे थे इधर, ये बेसिकली तिब्बत में एक एक्सरसाइज के लिए आए हुए थे। वहाँ से इनकी सारी ब्रिगेड जो टैंक्स वगैरह सब कुछ इन्होंने जो है इंडियन बॉर्डर पर मोबिलाइज कर दिए। तो ये हमारी जो डिटरेंस बाय डिनायल की स्ट्रैटेजी थी कहीं ना कहीं हमारी इतने लंबे बॉर्डर पे थोड़ी सी इनएडिक्वेट फील हुई है। पेट्रोलिंग और इंटेलिजेंस गैदरिंग, इवन जो सैटेलाइट इमेजरी है वो भी हाई ऑल्टीट्यूड माउंटेन में इतनी ज़्यादा चैलेंजिंग होती है कि यहाँ पे ना तो पेट्रोल हम बहुत अच्छे से कर सकते हैं, इंटेलिजेंस गैदरिंग में भी प्रॉब्लम्स आती हैं, सैटेलाइट इमेजरी होने के बावजूद भी हम उतने अच्छे से यहाँ पे चीज़ों को नहीं समझ पाते हैं। तो इन कंडीशंस के चलते हुए हमारी जो आउटपोस्ट होती हैं वो दस से अस्सी किलोमीटर एल ए सी के आसपास जो है इफेक्टिवली डिनाई नहीं कर सकती चाइना को की अपॉर्चुनिटीज़ को कि वो स्टेटस को को रिवाइज कर सके हर पॉइंट्स पे। तो देखिए इंडिया ने जो भी एल ए सी है ना उसके आसपास बॉर्डर चेक पोस्ट बनाई हुई है, बट इन पोस्ट को मैन करना, हर पोस्ट को मैन करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि यहाँ का जो टेरेन है काफ़ी डिफिकल्ट है, ऑल वेदर हम पेट्रोलिंग नहीं कर सकते। चाइना हमेशा जो है प्रोएक्टिव स्ट्रैटेजी अपनाता है, हमारी रिएक्शनरी स्ट्रैटेजी होती है। तो ऐसे में जब चाइना ने अटैक कर दिया उसको डिटर करने के लिए हमारे पास इफेक्टिव स्ट्रेंथ नहीं होती कि हम उसे डिटरेंस बाय डिनायल से अच्छे से डिटर कर सकें, और इसी वजह से चाइना जो है स्टेटस को को चेंज करने की कोशिश करता है। तो उसको हमें अगर रिवर्स करना है तो उसके लिए हमारे पास डिनायल अच्छे से होना चाहिए। ऐसे में इंडिया ने जब इंफ्रास्ट्रक्चर गैप को बिल्ड ब्रिज करने की कोशिश की जिससे कि हम अपने आउटपोस्ट को अच्छे इफेक्टिवली मैन कर पाएँ, तो इससे जो है चाइना को प्रॉब्लम आई है। और यहाँ पे हमने देखा कि चाइना अगेन चाइना ने जो एक इंडिया के खिलाफ ऑफेंसिव जो है जारी कर दिया है।
इसीलिए अगर हमें इस रिस्ट्रेन करना है जी जिनपिंग वाले रिवांचरिस्ट चाइना को, मतलब रिवांचरिस्ट का मतलब यहाँ पे आप समझ रहे हैं, ये आपसे रिविजनिस्ट की प्लस जो एक तो रिविजनिस्ट पावर वाली बात की जा रही है यहाँ पे, और यहाँ पे जो है एग्रेसिव पावर वाली बात की जा रही है, इसीलिए इसको रिवांचरिस्ट बोला गया है, रिविजनिस्ट पावर विद एग्रेशन। तो ये अगर हमें इसको रोकना है तो हमें अपनी डिटरेंस पॉलिसी को रीओरिएंट करके पनिशमेंट की तरफ ले जाना होगा। तो डिटरेंस बाय पनिशमेंट की स्ट्रैटेजी क्या है? तो ये जो डिटरेंस बाय पनिशमेंट का पोस्चरिंग है, इसका मतलब ये हुआ कि इंडिया के पास इतनी एबिलिटी हो कि हम सिवियर कॉस्ट को इन्फ्लिक्ट कर सकें जो कि ऑफेंसिव एक्शन के बेनिफिट को बहुत ज़्यादा एक्सीड कर जाए। अनित मुखर्जी और योगेश जोशी जोशी ने आर्ग्यू किया है कि हम अगर एक्सपैंड करते हैं और एस्केलेट कर देते हैं कॉन्फ्लिक्ट को नए एरियाज़ में और एवेन्यूज़ में, फॉर एग्जाम्पल हम जो है एडिशनल फ्रंट ओपन कर दें लैंड पर और एयर पर। बार बार ये चीज़ बोली गई है कि मैरिटाइम में हमारी जो सुपीरियॉरिटी है ना चाइना से बहुत ज़्यादा है हाल फिलहाल में, तो ये एक अच्छा एरिया है जहाँ पर हम फिलहाल चाइना को जो है मात दे सकते हैं। अगर हम यहाँ पे एडिशनल फ्रंट ओपन कर दें एज ए पनिशमेंट चाइना की, तो ये चाइना को सिग्नल करेगा कि ये कॉन्फिडेंट नहीं रह सकता अपनी एबिलिटी में कि ये कंट्रोल के इवेंट को कंट्रोल कर सके। इंडिया ने ऑलरेडी जो है ग्राउंड प्रिपेयर करना शुरू कर दिया था ऐसी स्ट्रैटेजी के लिए। फॉर एग्जांपल मिड 2000 से हमारी जो आ, हमने जो है एक माउंटेन स्ट्राइक कॉप्स नाम की डिवीजन जारी की थी जो कि रैपिड काउंटर ऑफेंसिव ऑपरेशंस को जारी कर सके तिब्बत में। हिम विजय नाम की एक्सरसाइजेज हम ऑलरेडी करते हैं अरुणाचल प्रदेश से लेकर के वेस्टर्न सेक्टर ऑफ एलएसी में। और ये चीज़ इवन देखिए ग्लोबल टाइम्स ने और चाइना का जो लीडिंग थिंक टैंक है उसने ये चीज़ अपने ग्लोबल टाइम्स में पब्लिश की थी और बहुत सारी चीज़ों में पब्लिश की गई है जहाँ पर चाइना के एक लीडिंग थिंक टैंक ने कहा था कि इंडिया के जो माउंटेन स्ट्राइक कॉप्स हैं उनकी कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू चाइना। उसके अलावा हमने जो है और चीज़ें करनी, आ, तो उसके अलावा हमने और क्या क्या इंप्रूवमेंट किया था, हमने अपनी फायर पावर को ऑगमेंट किया। फॉर एग्जांपल हमने 145 M triple seven ultra light howitzer guns जो है ली हैं यूएसए से 2016 में। उसके अलावा हमने ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल सिस्टम को डिप्लॉय किया है, स्मर्च और पिनाका नाम की मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर्स लिए हुए हैं, बॉर्डर के आसपास हमने इनको रखा हुआ है। फिर हमने जो छः नई आर्मर्ड रेजिडेंट रेजिमेंट्स रेज कर रखी हैं, 348 टैंक जो है इक्विप कराए हैं इन रेजिमेंट्स को, और तीन मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री बटालियंस जो है हमने रेज कर रखी हैं। मुखर्जी और जोशी हाईलाइट करते हैं कि इवन जो इंडियन एयरफोर्स है उसने अपने जो डिप्लॉयमेंट कर रखा है सुखोई एम थर्टी एम के आई, ये जो एयरक्राफ्ट्स हैं ये एम ट्वेंटी वन इंटरसेप्टर्स की जगह इनको हमने डिप्लॉय किया है। और ये सुखोई के जो एयरक्राफ्ट्स हैं ना बहुत ज़्यादा सुपीरियर हैं as compare to Chinese aircraft, क्योंकि ये डीपली पेनिट्रेट कर सकते हैं और इवन रफ एनवायरनमेंट में भी ये जो है डिप्लॉय हो सकते हैं।
इन इंडियन एयरफोर्स की जो कैपेसिटी है काउंटर ऑफेंसिव एक्शन की और उसके साथ साथ रैपिड डिप्लॉयमेंट जो ग्राउंड फोर्सेस की होगी, इससे जो है हमारे ये और ज़्यादा बढ़ जाएगी जब हम अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर्स हमें मिलने लगेंगे और रफाल फाइटर एयरक्राफ्ट आने लगेंगे। तो जुलाई से जो है हमारे पास रफाल आ जाएगा, तो अगेन हमारी जो कैपेसिटी है बहुत ज़्यादा ऑगमेंट हो जाएगी। उसके अलावा Chinook heavy lift air helicopters जो कि हमें यूएस देने वाला है, अगेन यहाँ से हमारी कैपेबिलिटीज़ और ज़्यादा ऑगमेंट हो जाएंगी। इसीलिए अगर चाइना जो है परस्यू करता है territorial fiat and comply strategy, मतलब सलामी स्लाइसिंग अगर टेरिटोरी के बेसिस पे ये चाइना जो है परस्यू करता है, तो इंडिया अगर कैजुअलिटी हो तब भी उसको प्रिपेयर आना चाहिए कि हम लिमिटेड मिलिट्री एक्शन जो है एलएसी के आसपास ले सकें। इसके लिए हमें टारगेटेड क्रिटिकल चाइनीज़ इंफ्रास्ट्रक्चर की टारगेट करना होगा, जो कि G hundred G two one nine का जो रोड है, जो कि इनकी आर्टरी आप समझ लीजिए जिंगजियांग और तिब्बत की प्रोविंस में। उसके अलावा जो इनके तीन एयरपोर्ट बेसेस हैं उनके ऊपर अगर हम अटैक करते हैं तो चाइना की कमर बहुत आसानी से हम तोड़ सकते हैं। इन ऐसे एरियाज़ में अगर हम रिटेलिएटरी स्ट्राइक करते हैं इन्फेंट्री और स्पेशल फोर्सेस के थ्रू, या फिर हम ऑक्यूपाइड एरियाज़ पर आ, इस तरह की रिटेलिएशन करते हैं और बाकी प्रेशर पॉइंट्स जो एलएसी पर हैं जहां पर इंडिया के पास टैक्टिकल एडवांटेज है, हम वहां पर अगर काउंटर ऑफेंसिव जारी करते हैं आर्टिलरी और आर्मरी के सपोर्ट से, तो कहीं ना कहीं ये डेटरेंस रहेगा एस्केलेशन के अगेंस्ट। उसके अलावा इंडिया जो है चाइना की फ्रेलिटीज़ जो वीकनेस है इंडियन ओशन रीजन में उसको एक्सप्लॉइट कर सकता है। और उसके अलावा वाइटल सी लिंक्स जो ऑफ कम्युनिकेशन है उनको हम इंटरडिक्ट कर सकते हैं, पर्टिकुलरली जो कि स्ट्रेट ऑफ मलाका में जाते हैं। तो स्ट्रेट ऑफ मलाका को अगर हमने जो है वो कर लिया, जाम कर दिया, तो अगेन चाइना के ऊपर बहुत बड़ा प्रेशर पॉइंट हो जाएगा। इस काउंटर ऑफेंसिव को और बढ़ाने के लिए इंडियन नेवी ने ऑलरेडी जो है न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन्स को लीज पर लिया है रशिया से, जैसे कि हमारा इंडियन नेवल शिप चक्रा हो गया, और हमारा जो एयरक्राफ्ट कैरियर है जैसे कि आईएनएस विक्रमादित्य है जो कि 2012 में इंडक्ट किया गया था इंडियन नेवी में। उसके अलावा हमने जो है ऑर्डर प्लेस कर दिया है इंडिजिनियस एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए, सात स्टील्थ फ्रिगेट्स के लिए, छः डीजल सबमरीन्स के लिए, थर्टी वॉरशिप्स के लिए, twelve Boeing seven P eight I maritime patrol aircraft के लिए, forty five MiG two nine twenty nine के एयरक्राफ्ट के लिए और ऑलमोस्ट टू हंड्रेड हेलीकॉप्टर्स के लिए। तो आप सोच सकते हैं कि इससे हमारी जो नेवल स्ट्रेंथ है बहुत ज़्यादा ऑगमेंट हो जाएगी। ऑलरेडी अभी हम जो है डोमिनेट करते हैं सीज़ को। तो रिसेंट एडिशंस जो हुए थे मलाबार एक्सरसाइज के, उस जो हमने कंडक्ट किए थे यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ, इसमें ने, इंडियन नेवी ने स्पेसिफिकली ये सॉर्ट की सीक किया था कि हम इम्प्रूव कर सकें अपनी एंटी सबमरीन वारफेयर कैपेबिलिटी को, जिससे कि हम चाइनीज़ सबमरीन्स को काउंटर कर सकें। ये नोट करना चाहिए कि एक स्ट्रैटेजी जो है पनिशमेंट की वो प्रैक्टिकेबल तभी होगी, लैंड फ्रंटियर पे ज़्यादा प्रैक्टिकेबल होगी, क्योंकि यहाँ से चाइना का जो सबसे बड़ा कॉरिडोर है सीपीईसी कॉरिडोर जाता है। अगर हमने यहाँ इस देखिए सीपीईसी कॉरिडोर को अगर हम किसी भी तरह मात दे देते हैं तो जो चाइना को हम आसानी से डिटर कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि चाइना यहाँ पे अपनी इस पर्टिकुलर एसेट को सेव करने के लिए अपने आप को चाइना के ऊपर एक प्रेशर जनरेट हो जाएगा, जिसकी वजह से चाइना जो है नेगोशिएटिंग टेबल पे आसानी से आ पाएगी। उसके अलावा हमें जो है इंडियन ओशन में अपनी जो प्रेजेंस है वो बढ़ानी होगी और अपनी जो वल्नरेबिलिटीज़ हैं उनको कम करना होगा, क्योंकि लो कॉस्ट असिमेट्रिक ऑप्शन जैसे कि कैरियर किलिंग मिसाइल्स इनको चाइना जो है डिप्लॉय कर सकता है। इंडिया की कैपेबिलिटी जो पनिशमेंट इन्फ्लिक्ट करने की है चाइना के के ऊपर, वो लैंड फ्रंटियर के ऊपर भी होनी चाहिए। आ, इसमें हमें देखना होगा कि चाइना के पास न्यूमेरिकल सुपीरियॉरिटी है, इसीलिए क्वेश्चंस यहाँ पे जो लैंड कैपेबिलिटी है इस पे क्वेश्चंस खड़े होते हैं। पर्टिकुलरली इंडिया को जो है ज़्यादा वोकल स्टैंड लेना होगा फ्रीडम ऑफ नेविगेशन पर साउथ चाइना सी में, जिससे कि चाइना की मिलिट्री रिसोर्सेज को हम जो है ओवर एक्सटेंड कर सकें। तो अगर हम दोनों साइड पे कर लेते हैं तो चाइना को देखिए बहुत बड़ा एक फ्रंटियर है जहाँ से चाइना को मोबिलाइजेशन करना होगा। तो अगेन यहाँ से जो चाइना के रिसोर्सेज हैं वो ओवर एक्सटेंड हो जाएंगे। और उसके अलावा इंडिया अगर कमिट करता है क्वाड के साथ तो यहाँ से हम अपनी और साथ साथ हम जो है स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप यूएसए के साथ डीपन कर लेते हैं तो उसको हम लेवरेज कर सकते हैं बॉर्डर पर कंसेशंस को एग्जैक्ट करने के लिए। या फिर हम जो है रैपिडली यूज़ कर सकते हैं यूएसए के को, जिससे कि हम अपग्रेड कर सकें अपनी डोमेस्टिक मिलिट्री कैपेसिटी को यूज़ करके। इस क्राइसिस ने ये शो किया है कि ये, आ, कुछ ना कुछ हमारे पास जो हमारी एलाइज हैं, जैसे कि यूएसए हो गया, रशिया हो गया, जापान हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा साइलेंस जो है मेंटेन किया है चाइना के इशू को लेकर के। तो इससे जो है क्वाड की डेफिशिएंसीज जो है सामने आई हैं। क्वाड ज़रूरी नहीं है कि चाइना को कंटेन करने में सक्षम हो सके, इसीलिए चाइना को जो है कोई भी कलेक्टिव मिलिट्री पार्टनरशिप अगर करनी है तो ये देखना चाहिए कि कोई भी कलेक्टिव मिलिट्री पार्टनरशिप हमें जो है ऑपरेशनल बर्डन ना डाले इंडियन ओशन रीजन पर, बल्कि हमारे जो ऑलरेडी जो हमारी स्ट्रेंथ है उसको ऑगमेंट करे। इवन हमारी जो साउथ चाइना सी पे हमारे ऊपर बर्डन नहीं डलना चाहिए। जब तक एलाइज जो कि जैसे कि यूएस हो गया, जो कि जब तक वो अनविलिंग है चाइना के साथ रिस्क लेने के लिए, जापान, आसियान, ऑस्ट्रेलिया, अगर जब जब तक ये लोग जो है नहीं चाहते कि हम राइवलरी ले चाइना के साथ, तब तक हमें जो है military aid South China Sea में नहीं प्रोवाइड करनी है। टेक्नोलॉजिकल कैपेसिटी बिल्डिंग पे हमें जो है ध्यान देना है, जिससे कि हम डिटरेंस जो है बेहतर रख सकें। दूसरे वर्ड में India expressively external balancing India को यूज़ करनी होगी, जिससे कि हम इंटरनल बैलेंसिंग को भी कर सकें और हम हिस्टोरिकल मिसट्रस्ट जो मिलिट्री अलायंसेस का है उसको बैलेंस कर सकें, जिससे कि हम चाइना का जो एक मिलिट्री स्ट्रेंथ है उसको काउंटर कर सकें अपने छोटे डिफेंस बजट होते हुए भी। एक एडवांटेज जो है डिटरेंस बाय पनिशमेंट का वो ये होगा कि जो भी डिस्प्यूटेड एरियाज़ हैं जहाँ पे डिफरेंस इन परसेप्शन है, वहाँ पे उन एरियाज़ में कोई भी नेचुरल वाइटल नेचुरल रिसोर्स नहीं है या फिर एथिकल किन पॉपुलेशन नहीं है। तो इसका मतलब ये होगा कि जो पोटेंशियल पे ऑफ होगा ऑफेंसिव का वो जो है ज़्यादा लो होगा, मतलब कि चाइना ऑफेंसिव कम करेगा कि वो ज़्यादा कोई ऐसे स्ट्रैटेजिक एरियाज़ नहीं है जिनको चाइना ऑक्यूपाई करना चाहता है। तो ये इंपॉर्टेंट ये है कि हम ऐसे रिकॉग्नाइज करें कि जो डिटरेंस पोस्चर है उससे वो अनकंट्रोल्ड एस्केलेशन में भी जा सकता है। तो हमें ये रिकॉग्नाइज भी करना होगा। अगर हम पनिश कर, करते हैं तो वहाँ से अनकंट्रोल्ड एस्केलेशन भी हो सकता है। इसको प्रोटेक्ट करने के लिए चाइना के को जो है क्लियरली आइडेंटिफाई करना होगा डिटरेंस का थ्रेशोल्ड कि कितना जो है चाइना बर्दाश्त कर सकती है बिना कॉन्फ्लिक्ट को इंक्रीज़ किए। और ये जो है हमें देखना होगा कि चाइना को हम कितना पनिश कर सकते हैं, कौन-कौन से ऐसे स्ट्रैटेजिक पॉइंट होंगे जहाँ पर हम पनिशमेंट या इन्फ्लिक्ट कर सकते हैं, किस कितना जो है लिमिटेड ऑफेंसिव स्ट्राइक जो है चाइना बर्दाश्त करेगा before going into full full fledged conflict. For instance जो इनकर्शन किए गए थे पेट्रोल यूनिट्स के द्वारा पीएलए के ऊपर, वो टेम्परेरी नेचर के थे और उनको जो है कंपेरेबल नहीं कर सकते आप टेरिटोरियल एक्सप्रोपोर्शन के या फिर लैंड ग्रैब जिनके ऊपर जो है रिटेलिएशन होना चाहिए। एडिशनली ऐसी सिचुएशन में जहाँ पर चाइना प्री एम्प्ट कर सकता है, चाइना चाइनीज सॉरी जहाँ पर इंडिया प्री एम्प्ट कर सकता है चाइना की इनग्रेस को, वहाँ पर डिटरेंस बाय डिनायल एक स्ट्रैटेजी है जो आज भी यूजफुल है। तो डिटरेंस बाय डिनायल यूज़ करना है, बट डिटरेंस बाय पनिशमेंट भी हमें यूज़ करना है। उसके अलावा इंडिया को जो है लिमिट करने होंगे काउंटर एक्शंस लैंड फ्रंटियर पर, जिससे कि हम फॉरवर्ड जो हमारे बाकी एरियाज हैं वहाँ पे भी हम जो है चाइना के ऊपर कॉस्ट इन्फ्लिक्ट कर सकें। फाइनली जो सबसे बड़ा इस इन्वेस्टमेंट करना है वो हमें मॉडर्नाइजेशन का के ऊपर करना है। इंडियन आर्म फोर्सेस के अंदर मॉडर्नाइजेशन लाना है जो कि चाइना के मुकाबले काफ़ी कम है और इसके लिए हमारे ऊपर कॉस्ट लगेगी, जिसको जिस कॉस्ट को हमें लगाने के लिए तैयार रहना चाहिए। जून पंद्रह की इवेंट्स ये दिखाते हैं कि कहीं ना कहीं आ, हमारे पास जो कैपेबिलिटीज़ हैं उनकी थोड़ी सी कमी है। चाइना की जो अप्रोच है 1962 से, जहाँ पर वो आ, मतलब जो भी प्रॉब्लम गलती होती है उसको दूसरे के ऊपर डाल देता है और वो आ, उसकी चाइना की जो वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी है, ये भी मैंने आपको समझाया था, अगर आपको याद नहीं तो एक बार याद दिला देती हूँ। वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी का मतलब है, देखिए वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी जो है बेसिकली एक मूवी आई थी वहाँ पे चाइना में जिसका नाम है wolf warrior. Wolf warrior movie में क्या है कि आपने याद होगा, आपने एक हमने मूवी देखी थी, हॉलीडे मूवी है। इसी तरह से एक और मूवी है जहाँ पर बहुत सारी बॉलीवुड मूवीज़ भी बनती है जहाँ पर इंडिया का कोई एक अकेला सिपाही किसी दूसरी कंट्री में जा कर के जो भी इंडिया के खिलाफ बोले उसको मार के आता है। बहुत सारी ऐसी तमिल मूवी मूवीज़ आपको स्पेसिफिकली मिल जाएंगी, बहुत सारी बॉलीवुड मूवीज़ भी हैं। तो इसी तरह से चाइना में एक मूवी आई थी वुल्फ वॉरियर, जहाँ पे एक जो है लोन एजेंट या फिर कुछ लिमिटेड एजेंट्स दूसरी कंट्रीज़ में जा कर के जो भी चाइना के खिलाफ बोलता था उसको पनिश करके आते हैं। उसी के बेसिस पे वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी का नाम दिया गया है। वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी हाल फिलहाल में बहुत सारे जो चाइनीज़ डिप्लोमेट्स हैं उनके द्वारा किया जाती की जा रही है। फॉर एग्जांपल झाओ, आपने देखा होगा लीजिन लीजिन झाओ करके हैं एक, वो पहले चाइना का जो है चाइना के एजेंट थे पाकिस्तान के अंदर, चाइना के हाई कमिश्नर थे पाकिस्तान में, और ये काफ़ी ज़्यादा जो है एग्रेसिवली स्टैंड लेते हैं। कोई भी अगर चाइना के अगेंस्ट बोले तो बहुत बहुत बुरे वर्ड्स में जो है उनको जवाब देते हैं। तो ये वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी है। ऐसे में जो है यहाँ पे वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी चाइना के द्वारा यूज़ की जाती है और चाइना अपनी गलतियों को हमेशा दूसरे के ऊपर डाल देता है।
फॉर एग्जांपल चाइना ने इनकर्जन किया और इंडिया को ब्लेम कर दिया कि इंडिया स्टेटस को चेंज करना चाह रहा है। तो ये एक एग्जांपल है जो चाइना वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी और बक पासिंग यूज़ करके दूसरी कंट्री के ऊपर जो है डैमेजेस इन्फ्लिक्ट करने की कोशिश करता है। तो इंडिया को पनिश करना चाहिए डिनाई करने के कंपैरिजन में। चाइना का जो एडवेंचरिज्म है, मतलब कि रिविजन, जहाँ पर चाइना ने रूल्स ऑफ एंगेजमेंट को रिवाइज कर लिया है, वो जो हमने डेंग जियापोंग, डेंग जियापोंग और राजीव गांधी के टाइम पे हमने कहा था कि हम एक दूसरे के ऊपर जो कॉस्ट है वो इन्फ्लिक्ट नहीं करेंगे, उसको चाइना रिवाइज करता हुआ नजर आया है। तो डिप्लोमेटिक रिजॉल्यूशन जो है उतनी आसानी से तब तक नहीं आएगा जब तक हमारे पास स्ट्रेंथ ना हो, जब तक हमारे पास कन्वेंशनल डिटरेंस के अलावा पनिशमेंट करने की स्ट्रेंथ ना हो। देखिए चाइना एक ऐसी कंट्री है ना कि जो, जो कि स्ट्रेंथ को ही रिकॉग्नाइज करती है। तो अब हाई टाइम है कि हमें जो है स्ट्रेंथ को न केवल बिल्ड करना है बल्कि उसको जो है डिस्प्ले भी करना है, जिससे कि हम चाइना को इफेक्टिवली डिटर कर सकें। तो पाथवे यही होगा कि डिप्लोमेटिक रिजॉल्यूशन से पहले हमारे पास जो इंडिया की स्टेबिलिटी है उसके लिए हमें इंश्योर करना होगा कि हमारे पास कन्वेंशनल डिटरेंस हो और डिटरेंस बाय पनिशमेंट हम आ, करने की कैपेबिलिटी रख सकें और बहुत सारे फ्रंट खोलने में हम सक्षम हो सकें और हर फ्रंट पे हम जो है स्ट्रैटेजिक एडवांटेज लेने में कायम हो सकें। तो यहाँ पे हमें अपनी जो भी स्ट्रेंथ है उनको बिल्ड करना है, उस, उसके साथ साथ हमें जो है रैपिड डिप्लॉयमेंट करना होगा जिससे कि हम चाइना की काउंटर ऑफेंसेस को मिनिमाइज़ कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा जो है उसके लिए ये जो सलामी स्लाइसिंग वाली टैक्टिक है इसको कॉस्टली बना सकें। सो गाइज ये आर्टिकल आर्ग्यू करता है कि इंडिया जो है एक यूनिक क्राइसिस को फेस कर रहा है, जहाँ पे तीन जो है अलग-अलग क्राइसिस हैं जो मिल करके इंडिया की जो पोजीशन है उसको थोड़ा सा टाइट स्पॉट में डाल देते हैं। पहला क्राइसिस है गन्स का, दूसरा क्राइसिस आपका जर्म्स का और तीसरा क्राइसिस आपका स्टील का। गन्स यहाँ पे चाइना की बात की जा रही है और जर्म्स यहाँ पे चाइनीज़ वायरस मतलब कि कोविड वायरस की बात की जा रही है। स्टील यहाँ पे जो हमारी इंडस्ट्रीज़ हैं उनकी बात की जा रही है। और एक और चीज़ है, ये सब चीज़ें मिल करके हमारी जो रैंकिंग है, हमारी जो, हमारी जो रेटिंग्स हैं उनको जंक कर रही हैं, मतलब हमारी जो डेट है उसको इतना ज़्यादा बढ़ा दे रही है कि हमारी रेटिंग्स जो है जंक हो जा रही हैं। तो इसकी वजह से ओवरऑल इकोनॉमी जो है बैड शेप में है। तो आप ये समझने की कोशिश कीजिए, ये डायग्राम आप बना सकते हैं। जब आंसर राइटिंग करेंगे एक साइड गन्स लिखेंगे, दूसरी साइड आप जर्म्स लिखेंगे, तीसरी साइड आप स्टील लिखेंगे। इन सब की वजह से क्या हुआ, हमारी जो रेटिंग्स हैं वो रेटिंग जंक हो गई, रेटिंग जंक हो गई हैं। और ये, ये जो है एक बड़े फ्रेमवर्क में डालेंगे आप इकोनॉमिक क्राइसिस। तो ये economic crisis that India is facing, ये इस तरह से हम दिखा सकते हैं। अब देखिए ये एक काफ़ी ग्रेव कॉन्फ्लुएंस है, मतलब कुछ चीज़ें जो है मिल रही हैं इस वक्त। मिलिट्री क्राइसिस हो रहा है हमारे, उसके अलावा हमारा जो हेल्थ क्राइसिस क्राइसिस है, इकोनॉमिक क्राइसिस है, ये हमारे नेशन को इस जनरेशन में एक बहुत बड़ी थ्रेट के रूप में जो है सामने आया है हमारे नेशन के। अब ये अपने आप में अगर इंडिपेंडेंटली देखेंगे तो अपने आप में जो सिक्योरिटी क्राइसिस होता है काफ़ी बड़ा होता है। अपने आप में ए, ए, अगर इंडस्ट्रीज़ जो है जंक हो जाएं या इंडस्ट्रीज़ पे असर पड़े तो अपने आप में वो एक स्टैंड अलोन बहुत बड़ा क्राइसिस होता है। इसी तरह से अगर हम हेल्थ की बात करें, पैंडमिक अपने आप में एक बहुत बड़ा क्राइसिस होता है। अब यहाँ प्रॉब्लम क्या आ गई, ये सारे क्राइसिस हमारे पास एक साथ आए हैं। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? ऐसे में हमें जो है इमीडिएट स्ट्रैटेजिक एक्शन लेना चाहिए अपने डिफेंस और फॉरेन अफेयर्स एस्टैब्लिशमेंट में, जिससे कि जो मिलिट्री थ्रेट है उसको थ्वार्ट किया जा सके। कोविड नाइन्टीन जो हेल्थ एपिडेमिक है वो अभी यहाँ टिकेगा, तो इसीलिए हमें कांस्टेंट मॉनिटरिंग करनी होगी हेल्थ मिनिस्ट्री की और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा करना होगा, जिससे कि वायरस के स्प्रेड को थोड़ा रोका जा सके, कम्युनिटी स्प्रेड का चांसेस कम, कम हो और इकोनॉमिक कोलैप्स को बचाने के लिए हमें जो है एक प्रूडेंट इकोनॉमिक पॉलिसी की ज़रूरत पड़ेगी। अब देखिए ये जो हमारा मिलिट्री क्राइसिस है इसके पैरेलल्स जो है कारगिल जैसे हैं। 1999 में जब इंडिया की एक जो है कॉन्फ्लिक्ट हुई थी पाकिस्तान के साथ, इसको हम जो है लिमिटेड कॉन्फ्लिक्ट बोलते हैं। लिमिटेड कॉन्फ्लिक्ट मतलब कि फुल फ्लेजेड वॉर ना हो, बट हाँ एक जो है आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट हो, उसको लिमिटेड कॉन्फ्लिक्ट बोला जाता है। तो कारगिल में हमारी जो है एक लिमिटेड कॉन्फ्लिक्ट हुई थी 1999 में। उसकी वजह से क्या हुआ, देखिए फाइनेंशियल बर्डन जो है वो क्रिएट हुआ, हुआ था, क्योंकि हमें बहुत सारी चीज़ें जो है प्रोक्योर करनी थी, डिफेंस हमारा जो डिफेंस स्पेंडिंग थी वो बढ़ी थी, तो ऑलमोस्ट हमारी जो 20% है डिफेंस स्पेंडिंग वो बढ़ गई थी और उसकी वजह से हमारा जो डिफेंस बजट था अगले फाइनेंशियल ईयर्स तक वो भी इंक्रीज हुआ था। तो इसने जो है टोटल कॉस्ट डाली थी, सिर्फ वॉर ने जो है 2.7% ऑफ नॉमिनल जीडीपी की कॉस्ट डाली थी और जो कि हाईएस्ट थी डेकेड्स के अंदर। चाइना की अगर हम बात करें तो चाइना पाकिस्तान से ज़्यादा पावरफुल है और ये जो फेस ऑफ है इसमें कहीं ना कहीं इंडिया का की भी क्षति हुई है। देखिए कभी भी युद्ध होता है तो दोनों साइड की जो है क्षतियाँ होती हैं, तो डेफिनेटली देखिए एक ह्यूमन कॉस्ट तो होती होती है, इकोनॉमिक कॉस्ट भी इसमें जो है इन्वॉल्व होगी। और इंडिया का जो डिफेंस बजट है ऑलमोस्ट हमारा जीडीपी का केवल 2% होता है। ये 2021 की अगर हम बात करें तो 2020-21 में हमने 2% ऑफ जीडीपी जो है डिफेंस में डाला है। अगर हम चाइना के साथ कंपेयर करें तो चाइना का जो डिफेंस बजट है इंडिया का ऑलमोस्ट 4 गुना ज़्यादा है, ऑलमोस्ट वो 8% जो है जीडीपी का डिफेंस पे खर्च करते हैं। तो ये अगर चाइना का कॉन्फ्लिक्ट है ये स्ट्रेच हुआ तो यहाँ से गवर्नमेंट के फाइनेंसेस भी स्ट्रेच होंगे और ऑलमोस्ट जो है 2% की एडिशनल कॉस्ट हमें जो है इनकर करनी पड़ सकती है। तो ये कहीं ना कहीं हमारा जो एक इकोनॉमिक इकोनॉमी है उसको एक टाइट स्पॉट में डाल देती है। दूसरा हमने क्राइसिस देखा था हेल्थ केयर क्राइसिस और इकोनॉमी का। अब हेल्थ पैंडमिक ने इंडिया की जो इनएडिक्वेट हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको एक्सपोज किया है। ये जो पब्लिक हेल्थ का एक्सपेंडिचर है देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट का स्टेट गवर्नमेंट का केवल 1.5% ऑफ जीडीपी है इंडिया के अंदर। कंपैरेटिवली अगर आप चाइना से कंपेयर करें तो चाइना जो है 3% अपने जीडीपी का हेल्थ केयर पे खर्च करती है और अमेरिका 9% अपने जीडीपी का हेल्थ केयर पे खर्च करती है। तो हम बाकी कंट्रीज़ के कंपैरिजन में काफ़ी कम खर्च करते हैं। बट हमारे पास जो है आ, क्या करना होगा, हमें अपना जो रैंप अप करना होगा हेल्थ का एक्सपेंडिचर। ज़्यादातर हेल्थ एक्सपर्ट्स मानते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट को ऑलमोस्ट वन परसेंट एडिशनल जीडीपी का हेल्थ केयर पे खर्च करना होगा, जिससे कि हम कोविड नाइन्टीन का जो क्राइसिस है उससे उसको मिटिगेट कर सकें। तो अभी हमने देखा, देखिए टू पॉइंट नाइन परसेंट जो है डिफेंस की वजह से कम से कम आएगा ही आएगा। ये नाइनटीन नाइन्टी नाइन में आया था, तो अब अगर आप जो है देखें इतने साल के बाद तो ऑब्वियसली टू पॉइंट नाइन से ये थ्री परसेंट हम मान सकते हैं जो डिफेंस का खर्चा आएगा, अगर हमारा जो है एक लिमिटेड कॉन्फ्लिक्ट भी हुई चाइना के साथ। तो अगर हम हेल्थ की बात करें तो कम से कम जो है वन पॉइंट फाइव परसेंट ऑलरेडी करते हैं और हमें जो है एडिशनली वन परसेंट और करना होगा। तो आप देख लीजिए ऑलमोस्ट फाइव पॉइंट फाइव परसेंट की एडिशनल हमारी जो है इकोनॉमिक कॉस्ट आ रही है। अच्छा, दूसरी जो प्रॉब्लम है वो है इकोनॉमिक क्राइसिस की। आ, इंडिया की अगर हम बात करें, बहुत बारी हमने बोला है कि जो हमारी जीडीपी होती है उसको कैलकुलेट करने के बहुत अलग-अलग तरीके होते हैं। आ, आपने देखा होगा, याद होगा, Y is equal to C plus I plus G plus X minus M, ये होता है आपका इकोनॉमी को, मतलब जो जीडीपी को कैलकुलेट करने का तरीका। अब सी यहाँ पे कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होता है, आई जो है आपका इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर होता है, जी गवर्नमेंटल एक्सपेंडिचर होता है, एक्स जो है एक्सपोर्ट्स होते हैं, एम जो है इम्पोर्ट्स होते हैं। तो जीडीपी के लिए जो बड़े ड्राइवर्स हैं ये चार ड्राइवर्स हैं। अब अगर हम कंजम्पशन की बात करें तो इवन जो है कोविड क्राइसिस से पहले ये जो कंजम्पशन है वो फॉल डाउन हो रहा था। इकोनॉमिक सर्वे में आपको याद होगा, गवर्नमेंट इकोनॉमिक सर्वे जो कि गवर्नमेंट का डॉक्यूमेंट है, इसने क्लियरली लिखा हुआ था कि हमारी जो इकोनॉमी है वो सेवन ईयर की जो है साइकिल पे चलती है। हमारी इकोनॉमी साइक्लिक है और हमारी जो इकोनॉमी का टाइम पीरियड है वो साइकिल का सात साल की साइकिल है। इसमें जो है डिमांड कंजम्पशन जो अपने आप सात साल के आसपास फॉल डाउन होने लगती है। तो हमारी इकोनॉमी पिछले दो साल से लो कंजम्पशन शो कर रही है because of cyclic reasons. Cyclic economy होने की वजह से हमारी कंजम्पशन ऑलरेडी जो है फॉल डाउन किए हुए थे कोविड से पहले। कोविड के बाद जो है लोगों की जॉब्स जा रही हैं, फिर एक इकोनॉमिक क्राइसिस क्रिएट हुआ है, इससे जो है कंजम्पशन है वो फर्दर डाउन होगा। अब चलिए कंजम्पशन अगर डाउन हो जाता है तो वाई को कैलकुलेट करने के लिए, वाई, वाई को जो है कांस्टेंट रखने के लिए अगर सी घट गया तो आपको क्या करना होगा, या तो आई बढ़ाइए या आप जी बढ़ाइए या आप एक्सपोर्ट्स बढ़ाइए। एक्सपोर्ट्स अभी बिल्कुल बंद हैं क्योंकि ज़्यादा इधर उधर कंपनीज जो है काफ़ी ज़्यादा नेशनलिस्टिक हो रही हैं अपने आउटलुक में और कंपनीज ने बॉर्डर्स भी बंद किए हुए हैं, बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस है आने जाने पे, तो एक्सपोर्ट्स हम नहीं बढ़ा सकते। अब क्या बचा, इन्वेस्टमेंट और गवर्नमेंट की बात बची। गवर्नमेंटल एक्सपेंडिचर ऑलरेडी गवर्नमेंट की जो फाइनेंसेस हैं इतने ज़्यादा स्ट्रेस्ड हैं कि गवर्नमेंट जो है बहुत ज़्यादा एक्सपेंडिचर नहीं कर सकती। लास्टली बचता है आपका इन्वेस्टमेंट, और अगर ओवरऑल इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी नहीं होती तो इन्वेस्टमेंट अपने आप ही नहीं आएंगे। तो आप इकोनॉमी जो है अपने आप इस तरह से एक क्राइसिस में चली गई है। और ये ऑलरेडी आपने देखा होगा एस एंड पी ने हमारी जो रेटिंग्स हैं वो डाउनग्रेड की हैं, फिर अर्नेस्ट एंड यंग ने जो हमारी रेटिंग्स हैं वो डाउन डाउनग्रेड की हैं। तो ये सब एक इंडिकेटर है कि कहीं ना कहीं हमारा जो इकोनॉमी की शेप है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। इवन आपने कल देखा होगा आईएमएफ ने भी प्रोजेक्ट किया है कि इंडियन, इंडियन इकोनॉमी जो है 4% तक कॉन्ट्रैक्ट करेगी 2020 में, 2020 में, और नेक्स्ट ईयर ही ये जो है आपकी एक्सपैंड कर सकती है। तो सब लोग कह रहे हैं वी शेप्ड कर्व होगी, क्योंकि अभी तो हम कॉन्ट्रैक्ट करेंगे फिर एकदम से एक्सपैंड करेंगे। तो जब ये वी शेप्ड कर्व होती है तो इसको जो है रिकवर करने में काफ़ी टाइम लगता है। तो अब हम इस इकोनॉमी की जो प्रॉब्लम्स हैं इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, इसके लिए इंक्रीमेंटल फंड्स चाहिएगे, मतलब कि इंक्रीमेंटल का मतलब क्या होता है, थोड़े से फंड, फिर थोड़ा और बढ़ाया, फिर थोड़ा और बढ़ाया, फिर थोड़ा और बढ़ाया। इंक्रीमेंटल फंड जो है लाने के लिए हमें, अ, कहीं ना कहीं वो एक उस तरह का प्लान जो है लेना होगा, जैसे कि, अ, म, रूजवेल्ट ने न्यू डील के रूप में किया था, अ, नाइनटीन थर्टीज़ के डिप्रेशन को, अ, ग्रेट डिप्रेशन को वार्ड ऑफ करने के लिए। अब गवर्नमेंट को इसलिए जो है फंड्स इंजेक्शन का इंजेक्शन करना होगा जो कि कम से कम जीडीपी के 5% के आसपास हो, जिससे कि इकोनॉमिक शॉक को जो है वो एब्जॉर्ब कर सके और स्पेंडिंग साइकिल को दोबारा किक इन कर सके। सो गाइस, टोटल क्या देखा हमने अभी तक कि हमारी जो, अ, इकोनॉमिक क्राइसिस है ऑलमोस्ट जी, अ, जीडीपी का 4 टू 5% हमारी जीडीपी जो है श्रिंक होगी। तो मान लीजिए हमारी जीडीपी 10 के लेवल पर थी, 4% या 5% श्रिंक हो गई, 5% ले लेते हैं तो क्या हो जाएगी, 5% जो है हमारी जीडीपी की, अ, टोटल जीडीपी हो गई। अब ये अगले साल मान लीजिए 10% जो है इंक्रीज ग्रोथ होती है, तो 10% जो है 5 से ग्रोथ होगी 10% की, तो 15% हो गई। अभी ये जो श्रिंकेज आएगा तो टोटल जो डिफरेंस आया 5 और 15 में कितना आया, 10% का हमारा जो है चेंज, चेंज आया टोटल। तो हमारी जो, अ, सेंट्रल रेवेन्यूज़ जो हैं इस साल के वो 10% ऑफ जीडीपी जो है, अ, अ, देखे गए थे। तो हमारा अभी टोटल जो चेंज आएगा पूरी इकोनॉमी में जो चेंज आएगा वो 10% का आएगा, और ये काफ़ी बड़ा चेंज होता है और ये काफ़ी बड़ा शॉक देने की जो है स्थिति में होता है, क्योंकि 5% का श्रिंकेज का आप ये समझिए मतलब कि बहुत ज़्यादा जो जॉब्स हैं उनका लॉस हो सकता है। अगेन अगले साल जब 10% की अगर ग्रोथ हुई, और हो सकता है कि ये जो स्पाइरल डाउन होना विशियस सर्कल ऑफ, अ, वो हो जाती है, डी एक्सेलरेशन, वो भी हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि हम जो है 10% अगले साल ग्रो कर ही पाएँ। तो ये एक, अ, रियलिस्टिक, अ, एस्टिमेट नहीं हो सकता है कि ये रियलिस्टिक एस्टिमेट ना हो। अब सेंट्रल गवर्नमेंट की अगर हम बात करें तो रेवेन्यूज सेंट्रल गवर्नमेंट के जीडीपी से आते हैं और 10% हमारे जो, अ, रेवेन्यूज़ हैं वो जीडीपी से आएंगे। अब ये सेंट्रल गवर्नमेंट के रेवेन्यूज़ भी, अ, बजटेड रेवेन्यूज़ भी हम अचीव नहीं कर पाएंगे, क्योंकि देखिए बजट का जो भी हमने एस्टिमेशन किया था वो तब किया था जब सिचुएशन इतनी ख़राब नहीं थी। तो रेवेन्यूज़ जो है ऑलमोस्ट जीडीपी से, अ, जो हमने एस्टिमेट किया था उससे 2% फॉल डाउन हो सकते हैं। तो रेवेन्यू फॉल डाउन कर रहा है, ग्रोथ भी फॉल डाउन कर रहा है, हमारी जो कंबाइंड, अ, गैप हो गया वो ऑलमोस्ट 10% का गैप है। तो ये जो 10% का गैप है इसको फिल करना बहुत इजी नहीं है। इसको फिल करने के लिए पहले क्या होता था कि हमने कैपिटल गेन्स पे टैक्स लगा दिया, हमने जो, अ, लग्जरी आइटम्स हैं उन पे टैक्स लगा दिया और हमारे जो है इस तरह के शॉर्टफॉल्स फुलफिल हो जाते थे। बट इस वक्त ऐसी कंडीशन में ना तो लोग कोई जो है लग्जरी आइटम बहुत ज़्यादा खरीद रहा है, कैपिटल गेन्स नहीं हो रहे हैं, ऐसे में गवर्नमेंट को फुलफिल करना ये सारी, अ, डिफ़िकल्टीज़ हैं, ये जो है प्रैक्टिकल डिफ़िकल्टीज़ हैं जो कि ईजी नहीं होगा।
अगर तो हमारे रेवेन्यू से हम जो है अपनी जीडीपी का जो टेन परसेंट का ओवरऑल फॉल आएगा उसको हम फुलफिल नहीं कर पाएंगे। तो हम क्या कर सकते हैं? तो हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता है कि हम डेप्ट लें। अगर हम डेट लेते हैं तो हमारी जो ऑलरेडी रेटिंग्स हैं वो जंक हो जा रही हैं। हम हम जो है ऑलरेडी एकदम last category B B B category पे हैं सोवरेन डेट्स के मामले में। अगर इससे फर्दर हम अपनी डेट बढ़ाते हैं तो फॉरेन इन्वेस्टर्स के अंदर पैनिक आ जाएगा और वो मास लेवल पे जो है इंडिया का जो मार्केट है वो छोड़ के जाने लगेंगे। इस वक्त हम ऐसी कंडीशन में नहीं है कि हमारे फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स इंडिया से फ्लाइट कर जाएं। बहुत ज़्यादा हमारा जो एक्सिम है उसके ऊपर भी फ़र्क पड़ेगा। तो इसके लिए क्या करना होगा? तो इसके लिए जो है एक और जो ऑल्टरनेटिव बताया गया था, आपको याद होगा कुछ दिन पहले हमने The Hindu में ही डिस्कशन किया था, जहाँ पे आर्ग्यू किया गया था कि आप डेट लीजिए बट उसका इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र कर दीजिए। अब इस आर्टिकल में कहा गया है कि इवन if अगर आप इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र भी करते हैं, मान लीजिए आरबीआई ने जो है प्रिंटिंग कर दी मनी की, मोनेटाइजेशन हो गया, बहुत टाइम से कहा जा रहा था मोनेटाइजेशन करना चाहिए, नई मनी की प्रिंटिंग होनी चाहिए, नई मनी की प्रिंटिंग की जाएगी तो उससे हमारे जो रेटिंग्स हैं वो फर्दर डाउनग्रेड हो जाएंगी। तो एक और ऑल्टरनेटिव जो मैजिक की तरह बताया गया था आर्टिकल में वो था कि आप प्रिंटिंग कीजिए मनी की, बट वो फिजिकल मनी ट्रांसफ़र करने की जगह इलेक्ट्रॉनिकली उसको जो है गवर्नमेंट के अकाउंट में डाल दीजिए, उससे हमारी जो सप्लाई है वो भी बनी रहेगी और बहुत ज़्यादा जो इन्फ्लेशन है वो भी नहीं बढ़ेगा, जैसा कि अमेरिका ने किया था। अब यहाँ पे इस आर्टिकल में ये और आर्ग्यू किया गया है कि जो मैजिक बताया गया है वो हो सकता है मैजिकल ना हो। यूएसए ने किया था, यूएसए का चल गया क्योंकि यूएसए की जो डॉलर्स हैं वो वर्ल्ड की रिजर्व करेंसी के रूप में काम करते हैं। तो यूएसए में अगर डॉलर्स बढ़ भी जाते हैं तो बहुत ज़्यादा शॉक नहीं पड़ेगा क्योंकि बायर्स यूएसए के बियॉन्ड भी हैं जो कि यूएस के डॉलर्स को परचेज कर लेंगे। इंडिया की अगर हम बात करें, अगर इंडिया का जो रुपी है उसकी मार्केट में बहुत ज़्यादा अगर रुपी हम डाल देते हैं तो हमारी रुपी की वैल्यू जो है डेप्रिशिएट कर जाएगी। दूसरी चीज़ ये है कि इवन if अगर आप इलेक्ट्रॉनिकली भी ट्रांसफ़र करें तो भी रेटिंग एजेंसीज जो है कहीं ना कहीं इसको इवन इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र को भी एज ए डेट के रूप में देखेंगी और फर्दर फिर भी वो डाउनग्रेड करेंगी करेंगी। तो हमारे ऊपर इवन if अगर हम जो है इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र भी करें तब भी जो रेटिंग्स हैं उनको हम सेल्फ साल्वेज नहीं कर पाएंगे, उनको हम बचा नहीं पाएंगे। तो जो ये मैजिकल प्रॉब्लम बताई गई थी ये बेसिकली मैजिकल प्रॉब्लम है नहीं। तो अब हम क्या कर सकते हैं एज ए नेशन? देखिए गवर्नमेंट की जो चॉइसेस हैं बहुत, ये दो चॉइसेस हैं गवर्नमेंट के पास, या तो गवर्नमेंट को बहुत ही बोल्ड डिसीजंस लेने होंगे या फिर गवर्नमेंट कुछ ना और रेस्क्यू करना होगा अपनी इकोनॉमी को, या फिर गवर्नमेंट कुछ भी ना करे। अगर गवर्नमेंट कुछ भी नहीं करती तो और हालत जो है डिटीरियोरेट होगी। हम एज ए नेशन एक्सपेक्ट करते हैं कि गवर्नमेंट जो है बोल्ड डिसीजंस ले। बोल्ड डिसीजंस लेने के लिए गवर्नमेंट को जो है बैलेंस करना होगा और हम हो सकता है कि गवर्नमेंट को अनबैशडली बोरो करना पड़े, मतलब कि बिना शर्म के बोरो करना पड़े, बोरोइंग जो है हमें बढ़ानी पड़े और उसको बैलेंस करने के लिए हमें जो है बाकी एरियाज़ में, बाकी सेक्टर्स में जो है थोड़ा सा कोताही बरतनी होगी। दूसरी चीज़ क्या है, मिलिट्री क्राइसिस जहाँ तक हो सके वहाँ तक हम अवॉइड करें क्योंकि हमारी इकनॉमी ऑलरेडी एक बेकार स्पॉट में है, टाइट स्पॉट में है।
ऐसे में हम जो है इस क्राइसिस को फर्दर एक्सेलरेट नहीं कर सकते। तो ये एक चीज़ है जिसको हमें देखना होगा। गवर्नमेंट के पास बहुत लिमिटेड चॉइसेस हैं, इसलिए गवर्नमेंट को अपने मेजर्स को, मतलब जो भी अब कदम गवर्नमेंट को उठाने हैं उसको बहुत सोच समझ के उठाना होगा, जिससे कि इकोनॉमी को हम अल्टीमेटली साल्वेज कर सकें। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा है the pandemic imposes a steep learning curve. तो इसके लिए हम जो है क्वेश्चंस देख सकते हैं, मतलब जो हमारा क्वेश्चन है उसको देख सकते हैं। क्वेश्चन का कहना, क्वेश्चन जो uh, है इसमें बेसिकली वो कहा गया है कि किस तरह से हम इस क्राइसिस को यूज़ करके लर्निंग के लिए एक नया जो है अध्याय चालू कर सकते हैं। इस तरह का क्वेश्चन इसमें बन सकता है। अब देखिए पैंडमिक जो है, एक पैंडमिक ने ऑब्वियसली जो है स्कूल कॉलेजेस को बंद करके रखा हुआ है। ऐसे में बार बार ये आर्ग्यू किया जा रहा है कि बहुत ज़्यादा जो है असिमेट्री आई है लर्निंग में लेकर के, मतलब जो लोग सक्षम हैं, जिनके पास पैसा है, जिनके पास एक्सेस है डिजिटल चीज़ों का, उन उनके पास तो जो है लर्निंग उनकी जो है वो बहुत ज़्यादा स्टीप नहीं होगी। बाकी जो गरीब जनता है, बाकी जो जनता है जिसके पास एक्सेस नहीं है, जो रूरल एरियाज़ में जनता है, उसकी कहीं ना कहीं लर्निंग के ऊपर फ़र्क पड़ रहा है। तो ऐसे में बहुत सारी कंट्रीज़ ने ऑनलाइन एजुकेशन को एम्ब्रेस किया है। फॉर एग्जाम्पल यूनाइटेड किंगडम और यूएसए की बात करें तो उन्होंने अनाउंस कर दिया है कि वो एकेडमिक ईयर को मेनली जो है ऑनलाइन मोड में हेल्ड करेंगे। अब वहाँ पे देखिए वो डेवलप्ड नेशंस हैं, सबके पास एक्सेस है, मिनिमम मिनिमम मिनिमल चीज़ें हैं बच्चों के पास, लैपटॉप्स की अवेलेबिलिटी है, बहुत हाई स्पीड जो है इंटरनेट है, उसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी का एक्सेस है। अब इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में रियल टाइम जो लर्निंग है वो ऑनलाइन के बेसिस पे होना बहुत ही एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ हो जाती है। मान लीजिए हम एक बार को एज्यूम कर भी लेते हैं कि किसी के पास ऑनलाइन इंटरनेट है, इंटरनेट भी है और मान लीजिए हम ये जो है काफ़ी अच्छा है, हाई हाई स्पीड है। दूसरी चीज़ हम ये भी मान लेते हैं कि उसके पास जो है डिवाइस भी है जिससे कि वो इंटरनेट को एक्सेस कर सके। उसके बावजूद भी, इन सब चीज़ों के बावजूद भी एक जो प्रॉब्लम आती है वो आती है इलेक्ट्रिसिटी की। कंटिन्यूसली आपको जो है इलेक्ट्रिक चार्ज चाहिएगा और ज़रा भी फ्लक्चुएशन होता है तो तुरंत जो है गैप्स पड़ जाते हैं लर्निंग में। अब इवन जो हमारी best of the best cities हैं वहाँ पे भी जो है पावर कट्स होते हैं और वहाँ पर भी बीच बीच में इलेक्ट्रिक फ्लक्चुएशंस होते रहते हैं, तो इस वजह से एक्सेस में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। उसके अलावा हम पहले भी देख चुके हैं कि बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे हमारा जो है असिमेट्रिकल एक्सेस रहता है, जिसको हम एक बार मैं आपको दोबारा रिमाइंड कर देती हूँ। देखिए अगर हम मिडिल क्लासेस की बात करें तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि डेटा के जो पैक्स हैं काफ़ी छोटे होते हैं। दूसरी जो प्रॉब्लम है डिवाइसेस की एक्सेसिबिलिटी कम है और केवल जो है पंद्रह परसेंट बच्चों के पास डिवाइसेस हैं जिनको वो यूज़ करके इवन हायर एजुकेशन सिस्टम्स में जिनको वो यूज़ करके इंटरनेट को एक्सेस कर सकें। हाई स्पीड इंटरनेट की कमी है।
इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, इवन जो फोर जी प्रोवाइडर्स हैं वो कहीं ना कहीं आ, मतलब इतनी तेज़ हमारी इंटरनेट स्पीड्स नहीं आती हैं कि स्ट्रीम जो है बिना बफर किए हो सके। अब लर्निंग के लिए बिना बफर किए स्ट्रीम करना, वो भी लंबे लंबे घंटे तक, मान लीजिए एक दो घंटे की क्लास हो तो वो चल भी जाता है। अब स्कूल कॉलेज में जिसमें हम छः छः घंटे की, सात सात घंटे की क्लासेस लगाते हैं, अब इसको जो है ऑनलाइन मोड में लगाना काफ़ी एक डिफ़िकल्ट, बहुत ही डिफ़िकल्ट है इंडिया के अंदर, क्योंकि देखिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। सबसे एक एक प्रॉब्लम तो एक्सेस की हो गई, जिसके पास एक्सेस है भी वहाँ पे अगर दो बच्चे हैं तो उनके पास एक डिवाइसेस होती हैं। अब एक डिवाइस पे साइमल्टेनियसली दो बच्चे किस तरह से पढ़ाई करें, इससे जो है हमारी कॉस्ट बढ़ जाती है। दूसरी चीज़ क्या है, इस इतने जो है अनलिमिटेड डेटा पैक्स नहीं है कि बच्चे जो है एक्सेस कर सकें इंटरनेट को विदाउट, और अगर इन अनलिमिटेड ले भी लेते हैं तो अगेन प्रॉब्लम आती है स्पीड की। तो ये सारी जो है प्रॉब्लम्स हमारी जो लर्निंग है उसको असिमेट्रिक कर देते हैं। उसके अलावा फिर देखिए पढ़ने के लिए प्राइवेसी चाहिए होती है। अब घर बहुत छोटे होते हैं, दो रूम में से एक ही रूम अवेलेबल, मतलब दो रूम, एक रूम के अंदर जो है पूरी फैमिलीज रहती हैं या इवन टू रूम सेट्स होते हैं जहाँ पे जो है बच्चे को वो प्राइवेसी नहीं मिल पाती पढ़ने के लिए। तो ये सारी चीज़ें जो है हमारी लर्निंग को थोड़ा सा वो कर देते हैं, लर्निंग को ख़राब कर देते हैं। अब एक और प्रॉब्लम जो इंडिया के लिए यूनिक है वो है कि हमारी जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें काफ़ी डाइवर्सिटी है। प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं, गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, research इंस्टीट्यूट्स हैं, प्रोफेशनल कॉलेजेस हैं, स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं। और इंडियन इकोसिस्टम में जो है इतनी सारी जब हेट्रोजीनिसिटी हो जाती है तो इनका जो रिस्पॉन्स होगा वो भी हेट्रोजीनियस होगा। रिएक्शंस जो है काफ़ी कॉन्ट्रास्ट हैं, जैसे कि रूरल एरियाज़ में आप ये सारी चीज़ें मतलब एक्सेस की प्रॉब्लम है, है। अर्बन एरियाज़ में इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है जहाँ पे आप की स्टार्ट कर सकते हैं ऑनलाइन क्लासेस को, बट अगेन वहाँ पे प्राइवेसी की प्रॉब्लम आती है। तो उसके अलावा एक और प्रॉब्लम आती है कि आप हर सब्जेक्ट को जो है ऑनलाइन नहीं पढ़ा जा सकते। जो लेबोरेटरी बेस्ड सब्जेक्ट्स हैं उनको आप किस तरह से ऑनलाइन कराएंगे, लेबोरेटरीज तो आप ऑनलाइन नहीं करा सकते हैं। तो ये सारी प्रॉब्लम्स हैं और कुछ इनके लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स भी पड़ेंगे। फिर पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल चेंजेस जो है वो लाने पड़ेंगे जिससे कि ये इकोनॉमिक अगर हमें ऑनलाइन लर्निंग करनी भी है तो इसको इफेक्टिव बनाया जा सके। सब्जेक्ट स्पेसिफिक जो प्रॉब्लम्स हैं तो प्योरली अगर आप लर्निंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो टेक्नोलॉजी एक बड़ा रोल प्ले कर सकती है एजुकेशन में, बट ये काफ़ी सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा। कुछ कोर्सेज जो ट्रेडिशनली जिनके लिए लेबोरेटरी की और प्रैक्टिकल कंपोनेंट की रिक्वायरमेंट है उनको हम ऑनलाइन बेसिस पे नहीं करा सकते हैं। इसीलिए जो एडॉप्शन और इंटीग्रेशन हो जाएगा टेक्नोलॉजी का वो डिपेंड करेगा न केवल इंस्टीट्यूशन के बेसिस पर बल्कि जो है सब्जेक्ट के बेसिस पर भी। और इसमें जो है काफ़ी बड़ा एक ह्यूमन डिजिटल डिवाइड है, जहाँ पे बैंडविड्थ जो है कुछ लोगों के पास अच्छी अवेलेबल होती है, कुछ लोगों के पास बैंडविड्थ की कमी होती है। इवन जो फोर जी बैंडविड्थ हैं वो इतनी ख़राब आती हैं कि रेगुलर स्ट्रीमिंग नहीं हो पाती। नाम के लिए फोर जी होती है, basically internet service provider provide जो है थ्री जी करते हैं और उसको जो है ब्रांड करते हैं फोर जी के नाम से। उसके अलावा देखिए इवन जो इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ पर काफ़ी अनइक्वल एक्सेस है फंडिंग का। कुछ एरिया, कुछ इंस्टीट्यूशंस के पास फंडिंग अच्छी है तो वो अपनी कैपेबिलिटीज़ को जो है बिल्डअप कर सकते हैं, लैपटॉप्स वगैरह अरेंज कर सकते हैं, इंटरनेट स्पीड जो है एनहांस कर सकते हैं। जिनके पास ऑलरेडी फंडिंग नहीं है उनके पास जो है कैपेसिटी बिल्डिंग की प्रॉब्लम आ जाती है। क्लासरूम लेक्चर के बियॉन्ड की अगर हम बात करें तो एक जो सीरियस इंप्लीकेशन पड़ेगा वो एकेडमिक रिसर्चेस के ऊपर पड़ेगा हर डिसिप्लिन में, क्योंकि देखिए research के लिए पर्सनल जो है इंट्रैक्शन की ज़रूरत होती है, डिस्कशन होना करना पड़ता है research सुपरवाइज़र का और रिसर्चर के बीच में, और इसीलिए ये क्लियर नहीं है कि डॉक्टरेट research स्टूडेंट्स बिना सुपरविजन के किस तरह से अपनी जो research है उसको रिज्यूम करेंगे। उसके अलावा Economic क्राइसिस की वजह से जो कॉन्सिक्वेंस है फंडिंग के ऊपर वो भी आएंगी, तो ऐसे में रिसर्चेस को जो है के लिए मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ेगी, research इंफ्रास्ट्रक्चर को की मेंटेनेंस, उसके अलावा फंडिंग की मेंटेनेंस जो है वो नहीं हो पाएगी, इससे एक लॉन्ग टर्म इफेक्ट पड़ेगा। और सबसे बड़ा जो इम्पैक्ट पड़ने वाला है वो फिलहाल जो इस साल जो है research को कंप्लीट कर लेते उन रिसर्चर्स के ऊपर पड़ने वाला है कि अब वो रिसर्चर्स अपनी परस्यू नहीं कर पा रहे हैं, पाँच साल मान लीजिए होने को आ गए, अब वो आगे जो है किस तरह से रिज्यूम करें, तो ये काफ़ी बड़ा जो है प्रॉब्लम है जो research स्कॉलर्स को फेस करनी पड़ रही है। आ, उसके अलावा देखिए इस आर्टिकल में जो इन्होंने जो राइटर्स हैं इन्होंने जो है बहुत इंटरेक्शंस किए हैं स्कूल कॉलेजेस में, इंस्टीट्यूशंस से, टीचर्स के साथ और स्टूडेंट्स के साथ कि क्या-क्या उन्हें प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही है। तो क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, पहली चीज़ जो सबको पता है वो ये है कि सब स्टूडेंट्स के पास इक्वल एक्सेस नहीं है इंटरनेट का। आ, किसी भी क्लास में आधे से ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं जिनके पास जो है जो इवन रियल टाइम में जो है लेक्चर्स अटेंड नहीं कर सकते, आ, मतलब ऑनलाइन लेक्चर्स को रियल टाइम में नहीं अटेंड कर सकते बहुत सारी प्रॉब्लम्स की वजह से। किसी के पास जो है प्राइवेसी नहीं है उस वक्त, किसी के पास जो है एक्सेस नहीं है इंटरनेट का, किसी की किसी का जो है क्लासेस साइमल्टेनियसली कन्वर्ज कर रही हैं अपने सिबलिंग के साथ, तो एक दूसरे को एडजस्ट करना पड़ रहा है, तो आधे से ज़्यादा बच्चे रियल टाइम में जो है क्लासेस को नहीं अटेंड कर पाते हैं। उसके अलावा हार्डवेयर और इलेक्ट्रिक कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम है उनके घरों में, तो ये जो प्रॉब्लम है रूरल एरियाज़ में ज़्यादा है और नॉन मेट्रो सिटीज़ में ज़्यादा है as compare to metro cities. उसके अलावा ये प्रॉब्लम लोअर इनकम ग्रुप के लोगों के लिए भी ज़्यादा है। तो यहाँ पे एक डिजिटल डिवाइड जो है Economic कंडीशन की वजह से और ज़्यादा क्रिएट हो गया है, जिसने जो बहुत ज़्यादा जो है लर्निंग के गैप्स क्रिएट कर दिए हैं। नॉर्मली स्कूल्स कॉलेजेस में क्या होता था, अच्छी जगह देखिए बहुत सारे एक्सेस जो है इक्विटेबल है, काफ़ी जगह एक्सेस है, बच्चे पढ़ लेते हैं, बट फिजिकल स्पेसेस में बच्चों बच्चों जब टीचर पढ़ा रहा है उस वक्त एक ऑलमोस्ट जो है लर्निंग के लिए एक्सेस इक्वल होता है, टीचर उस वहाँ पे अवेलेबल है और जो अच्छा है वो गेन कर पाएगा। बट यहाँ पर क्योंकि एक्सेसिबिलिटी लोअर इनकम ग्रुप वालों के लिए नहीं है, फिर इनकम मिडिल इनकम ग्रुप वाले को भी थोड़ी एक्सेसिबिलिटी की प्रॉब्लम आ रही है, इसलिए ये जो है लर्निंग में पीछे रह जाएंगे और इनकी बिना किसी गलती के, ऐसा नहीं है कि ये नहीं learn करना चाहते, बट ये लर्निंग गैप में इसलिए लर्निंग में इसलिए पीछे रह जाएंगे because इनके पास एक्सेस की कमी रह जा, हो जाती है। दूसरा जो प्रॉब्लम है वो ये है कि हमारी जो इंटरनेट प्लानिंग का रिस्पॉन्स आया है, इंटरनेट लर्निंग है, काफ़ी पुअरली प्लान्ड है। एकदम से आया ना पैंडमिक, एकदम से जो है किसी को पता नहीं था कि इतना लंबा चलेगा, स्कूल कॉलेजेस इतने लंबे टाइम तक बंद रहेंगे। ऐसे में जो ऑनलाइन teaching है वो अपने आप में देखिए एक अलग जॉनर होता है। ऑनलाइन teaching के लिए बहुत सारी चीज़ों की आवश्यकता होती है। अब मैं अगर ऑनलाइन teaching करना चाहूँ तो मुझे जो है बहुत सारी चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी। मुझे माइक चाहिए, मुझे एक रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर चाहिए, मुझे रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर पे काम करना आना चाहिए। फिर उसके अलावा जो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जैसे कि एक आपको प्राइवेसी चाहिए, इंटरनेट कनेक्टिविटी चाहिए, इंटरनेट ठीक सा ठीक ठाक होना चाहिए जिससे कि आप इसको अपलोड कर सकें या स्ट्रीम कर सकें। फिर और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो टीचर्स को फेस करनी पड़ रही हैं। हर एक कोई जो है इतना टेक्निकल सेवी नहीं होता कि वो तुरंत ऑनलाइन लेक्चर्स पे शिफ्ट कर सके, एक ट्रांजिशन ला सके। तो अक्रॉस द बोर्ड्स टीचर्स ये रिकॉग्नाइज कर रहे हैं कि उनकी जो teaching है वो बहुत अनसेटिस्फैक्ट्री रह रही है। बहुत कम टीचर्स हैं जो इस इस जल्दीबाजी में एक अच्छे जो है लेक्चर्स बना के ला पा रहे हैं ऑनलाइन माध्यम से, और जो एग्जीक्यूटिव वीडियोज़ हैं काफ़ी जो है बुरे एग्जीक्यूटेड वीडियोज़ हैं, उनकी जो क्लासेस होती हैं उसको कहीं ना कहीं रिकॉर्ड करने की कोशिश की है, वो भी अच्छे से रिकॉर्डिंग नहीं की गई है। तो ये जो वीडियोज़ हैं काफ़ी अनसेटिस्फैक्ट्री है, इससे लर्निंग कहीं ना कहीं हैम्पर ही हो रही है। ऑनलाइन हायर एजुकेशन में जो है मूक की बात की जा रही है, जहाँ पे मासिव ऑनलाइन ओपन जो है ऑनलाइन कोर्सेज हैं जो एन पी टी ई एल और स्वयं दो जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो कराते हैं। अब यहाँ पे देखिए अच्छी क्वालिटी के लेक्चर्स होते हैं, बट अगर इससे हमें सीरियस डिफरेंस लाना है तो क्वालिटी हमें और एनहेंस करनी होगी और क्वांटिटी जो ऑनलाइन कोर्सेज की है वो एनहेंस करनी होगी। अभी भी आप स्वयं पे जाएंगे ना, बहुत सारे ऐसे लेक्चर हैं जिनको जिनकी आपको नीड है पर आपको मिलेंगे नहीं। दूसरी चीज़ ये है कि वहाँ पे एनरोलमेंट का एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड होता है, आपने उस टाइम पीरियड में एनरोल नहीं किया तो अगेन वो कोर्स को आप एक्सेस नहीं कर सकते। तो ये जो है प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हैं जिनको हमें दोबारा से रीलुक करना होगा, इनको रिवैम्प करके तब हमें लॉन्च करना होगा। फिलहाल जो स्वयं और एन टी पी ई एल का जो प्लेटफॉर्म है ये क्लासरूम लर्निंग को ऑगमेंट इंक्रीज करने के लिए, बेहतर करने के लिए यूज़ किया जाता है। अब इसको बट अगर इसको जो है क्रेडिट के लिए यूज़ किया जाए, मतलब एज ए सेमेस्टर की स्टडी के लिए अगर हम टोटली स्वयं पे या एन टी पी ई एल पे डिपेंडेंट हो जाएं तो इसके लिए हमें जो है सबसे पहला क्वेश्चन जो सॉल्व करना होगा वो एक्सेस का करना होगा, दूसरा जो क्वेश्चन होगा वो क्वालिटी का सॉल्व करना होगा, और तीसरा अगर ये पार्शियली भी हम मूव करते हैं, मान लीजिए हम आधी जो क्रेडिट्स हैं वो ऑनलाइन माध्यम से कर लें और आधे जो है ऑफलाइन से करें, उसके लिए भी हमें जो ऑनलाइन लेक्चर्स हैं वो अवेलेबल करने होंगे पब्लिक में और ओपन वेबसाइट्स में, जिससे कि क्लियर एक्सेलरेशन हो सके नॉलेज का और वाइड डिस्ट्रीब्यूशन हो सके लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ का। एक जो अच्छी चीज़ हुई है ना ये पैंडेमिक की वजह से, वो ये है कि हमारे पास चांस है कि हम हायर एजुकेशन को रीइमेजिन कर सकते हैं। मैंने पहले भी जब ऑनलाइन लेक्चर्स लिए, ऑनलाइन एजुकेशन की बात की है, तब मैंने आपको पहले भी कहा है कि देखिए सबसे बड़ी जो इंडिया की प्रॉब्लम है वो एजुकेशन से रिलेटेड है। हमारे पास जो एक्सेस है एजुकेशन का वो यूनिवर्सल नहीं है।
अच्छाई क्वालिटी जो एजुकेशन है ना वो सबके लिए एक्सेसिबल होनी चाहिए। हमारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं, आई आई टीज़ हैं, आई आई एम्स हैं, यहाँ पे इतनी अच्छी एजुकेशन है, बट इतना ज़्यादा जो कॉम्पिटिटिव यहाँ पे एनवायरनमेंट होता है, एक्सक्लूजनरी एनवायरनमेंट होता है, अच्छे से अच्छे बच्चे जो है यहाँ पे जाके पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे एक्सक्लूजन कर रखा है। यहाँ इससे क्या होता है कि एलिटिस्ट जो है एटीट्यूड आता है, एक्सक्लूजनरी हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है, हायर एजुकेशन सिस्टम एक्सक्लूजनरी है, जहाँ पर बच्चे जो पढ़ना चाहते हैं वो नहीं पढ़ पाते हैं क्योंकि सीट्स बहुत लिमिटेड होती हैं। ऐसे में अगर एजुकेशन को इसके थ्रू हमें रिवॉल्यूशन लाना है, उसके लिए हमें जो है एक्सेस बढ़ानी होगी, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक रीच कर सकें, तभी हम जो है अपने कंट्री के अंदर रिवॉल्यूशन ला सकते हैं। तो एजुकेशन जो है लर्निंग के बारे में ज़्यादा होनी चाहिए, डिग्री को एक्वायर करने के बारे में कम होनी चाहिए। और ये पैंडमिक जो है यहाँ से हम चीज़ों को रीइमेजिन कर सकते हैं। एक और चीज़ जो हमारी एजुकेशन सिस्टम में आ सकती है वो इंक्लूसिवनेस की होनी चाहिए। देखिए जितना हो सके मैक्सिमम हद तक जो जितने भी कॉम्पिटिटिव सिस्टम्स हैं वो सब जो है रिड्यूस करके हमें क्या करना है कि हमारे जो हायर एजुकेशन सिस्टम है उनको एक तो ज़्यादा बढ़ाना है, इनकी क्वांटिटी बढ़ानी है, या फिर इनको जो है री इमेजिन करना है किसी भी तरह से, जिससे कि जो इनटेक है वो बढ़ सके, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो जो विलिंग हैं और जो चाहते हैं पढ़ना उनको जो है हायर क्वालिटी एजुकेशन मिल सके, अच्छी क्वालिटी की एजुकेशन मिल सके। ये हमारा जो है मोटिव होना चाहिए। इसके इसके लिए हमें जो है इंक्लूसिवनेस लानी चाहिए। यहाँ से ऑनगोइंग ऑनलाइन क्लासेस मान लेते हैं कि इससे ह्यूमन टच लूज़ हो जाता है, बट एक जो एडवांटेज है वो ये है कि अच्छी एजुकेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सकती है और इससे जो लर्निंग्स हैं वो हमारी बेहतर हो सकती हैं। अगर हम एक प्रॉक्टर्ड एग्जामिनेशन की बात करें तो यहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग वर्ल्ड में प्रॉक्टर एग्जामिनेशन जो थोड़े से डिफ़िकल्ट हो जाते हैं, इसीलिए जो प्रॉक्टर्ड एग्जामिनेशन का आइडिया है वो भी चेंज होना चाहिए। फॉर एग्जांपल यूएसए में बहुत लंबे टाइम से ना ओपन बुक एग्जामिनेशन होते हैं। आप जो है इसके <laughs> आइडिया से भी सबको हंसी आती है इंडिया में। डीयू ने बोला कि हम ओपन बुक जो है एग्जामिनेशन करेंगे, स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स की तरफ से जो है वो आ रही है, मनाही आ रही है, स्टूडेंट्स तैयार नहीं है, अच्छे अच्छे बच्चे तैयार नहीं हैं कि हम ओपन बुक एग्जामिनेशन जो है कंडक्ट कराएं। तो यहाँ पे जब देखिए एकदम रेक्टिफिकेशन वाली बात होती है, जब हमें हमारा सारा फोकस जो है डिग्री एक्वायर करने पर होता है, हमारा सारा फोकस जो है सिर्फ मार्क्स और ग्रेड्स के ऊपर होता है, वहाँ पे लर्निंग नहीं हो पाती है। इसीलिए प्रोक्टर्ड एग्जामिनेशन को जो आइडिया है वही चेंज करना चाहिए। हमारी जो पेडागॉगी है, टीचिंग मेथड है, वो हमें चेंज करना चाहिए। गांधी जी ने बहुत पहले कहा था नई तालीम के बारे में, जहाँ पर एक बड़ा प्रीमियम जो है सेल्फ स्टडी के ऊपर और उसके साथ साथ एक्सपीरियंशियल लर्निंग के ऊपर डाला गया था। तो ये कहीं ना कहीं एक अब, अब, अब सेवेंटी ईयर्स होने को आ गए, सिक्सटी फाइव ईयर्स होने को आ गए हमारी इंडिपेंडेंस के। अब हमें जो है थोड़ा थोड़ा मूव करना होगा, मूव अवे करना होगा हमारी जो एस्टैब्लिश्ड एजुकेशन सिस्टम है उसके ऊपर।
एक मैंने कोट पढ़ा था, हमारी जो एजुकेशन सिस्टम है ना उसको डिज़ाइन किया एटीन्थ सेंचुरी के लोगों ने, इम्प्लीमेंट किया नाइनटीन सेंचुरी के लोगों ने, और इससे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के बच्चों को जो है पढ़ाया जाए। तो देखिए तीन सौ साल पुराना जो एजुकेशन सिस्टम है अब उसमें चेंजेस इतने ज़्यादा आ गए हैं कि हमें जो एजुकेशन मेथोडोलॉजी है उसको भी चेंज करना चाहिए, अदरवाइज़ हमारे जो आउटकम्स हैं ऑलरेडी मिनिमल हैं। बहुत सारी चीज़ें हम अपने लर्निंग में ला सकते हैं, इनकलकेट कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ जो हमें हटानी है वो प्रॉक्टर्ड एग्जामिनेशन हटाना है। एक बहुत अच्छी पहल हुई है सीबीएसई के और आईसीएसई एग्जामिनेशन के कैंसिल होने से। यहाँ से जो बोर्ड एग्जामिनेशन का हुआ था ना, अब वही ख़त्म हो गया। आने वाली जनरेशन्स, आने वाले ये जो बच्चे हैं, ये एक हमने बहुत बड़ा यहाँ से एक जो हमने टेक अवे दिया है एग्जामिनेशन कैंसिल करके, वो कहीं ना कहीं एक एक चीज़ क्लियर मैसेज गया है कि एग्जामिनेशंस इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते, लर्निंग्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं और सेल्फ स्टडी भी अगेन दोबारा फोकस में आ गई है। स्वाध्याय बहुत ज़रूरी है, हर चीज़ जो है पढ़ाई क्लासरूम के अंदर नहीं पढ़ाई जा सकती। एक्सपीरियंशियल लर्निंग जो है ज़्यादा टिकाऊ होती है, क्रिएटिविटी बढ़ती है, इनोवेशन का जो मेथोडोलॉजी है वो हमारी एक्सपीरियंशियल लर्निंग के थ्रू बढ़ती है। तो ये चीज़ें हमें और मेन स्ट्रीम करनी होंगी। इसके लिए हम कुछ चीज़ें यूज़ करते सकते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हम यूज़ कर सकते हैं डिजिटल लर्निंग मोड में, जहाँ पर जो पर्सनलाइज्ड इंस्ट्रक्शन दिए जा सके बच्चों को based on their learning needs. Artificial intelligence से जो है लर्निंग आउटकम्स इंप्रूव हो पाएंगे और ये जो है उन बच्चों के लिए स्पेशली बून होगा जिनके पास लर्निंग डिफ़िकल्टीज़ हैं। फॉर एग्जांपल बहुत सारे बच्चे डिसलेक्सिक होते हैं, बहुत सारे बच्चे जो है एडीएचडी से सफ़र करते हैं। Even as a student, as a child I I was suffering from ADHD. Learning में काफ़ी डिफ़िकल्टी होती थी। ऐसा नहीं है कि हम लर्निंग नहीं कर सकते हैं, बट अगेन जो कंसंट्रेशन पावर है वो बहुत शॉर्ट लिव्ड होती है एडीएचडी वालों की। तो यहाँ पे जो है लर्निंग प्रॉब्लम्स आती हैं, तो इनके लिए अगर हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करें तो इससे हमारी जो लर्निंग होगी वो बेहतर हो पाएगी। फिर ऑनलाइन एजुकेशन का एडॉप्शन जो है वो सेंसिटिविटी के साथ किया जाना चाहिए। नीड नीड ये है कि हम इमेजिन करें और कमेंट करें कि डिसेंट्रलाइजेशन हो सके एजुकेशन में। सबसे बड़ा जो टेक अवे इस पैंडेमिक से होना चाहिए ना, वो डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए एजुकेशन का। एक हमारे लिए समय की एजुकेशन रिवॉल्यूशन हम लेकर के आएँ जहाँ पर अच्छी एजुकेशन जो है किसी पर्टिकुलर एलिटिस्ट की बापोती ना हो, वो लोग, वो बच्चे जो केवल कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो जो कोचिंग्स कर पाते हैं सिर्फ उनको एक्सेस ना मिले। क्योंकि देखिए इंडिया के अंदर इतना ज़्यादा डेमोग्राफिक डिविडेंड है और बच्चे पढ़ना चाहते हैं। प्रॉब्लम ये है कि हमारे इंस्टीट्यूशंस इतने कम हैं कि हम जो बच्चे विलिंग हैं, तभी तो आप देखिए कि दस लाख बच्चे फॉर्म भरते हैं और हार्डली जो है एक लाख बच्चों का, एक हज़ार बच्चों का सिलेक्शन होता है। आप जेई की अगर बात करें, टेन लाख बच्चे जो है फॉर्म भरते हैं, ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड जो है बच्चों को अच्छे इंस्टीट्यूशन से इंजीनियरिंग करने का मौका मिलता है। आप जस्ट इमेजिन कीजिए अगर यही जो एजुकेशन है जो आईआईटीज़ में कराई जाती है, हर चीज़ अगर ऑनलाइन हो सके, सभी बच्चों का एक्सेस मिल सके, क्या हमारे इंडिया के अंदर एकलव्यों की कमी है? क्या हमारे पास एकलव्यों की कमी है जो एकदम मिनिमल एजुकेशन नीड्स के बावजूद भी क्रिएटिविटी कर जाते हैं। तो अगर हमने वो एक्सेस सबको करा दी, कितना ज़्यादा इनोवेशन इंडिया कर सकता है। इंडिया के अंदर इतना ज़्यादा पोटेंशियल है इनोवेशन का कि हम हर चीज़ की जुगाड़ निकाल लेते हैं। तो जुगाड़ टेक्नोलॉजी हमारे पास इतनी ज़्यादा है, इतना अच्छा हमारा ब्रेन्स है, सिर्फ एक्सेस नहीं देने की वजह से इंडिया जो है लेगर्ड रह जाता है। इसीलिए कंपनीज बोलती हैं कि हमारे पास स्किल की कमी है। हमारे पास सिर्फ जो कमी है ना वो विल की कमी है, जहाँ पे हम एजुकेशन को एज ए टूल नहीं देखते, एज ए माध्यम नहीं देख-, देखते कि ये कोई चेंजेस ला सकता है। तभी तो हमारी जो गवर्नमेंट से मिनिमल हार्डली 1.5% जीडीपी का जो है एजुकेशन पे खर्च करती हैं। ये जो फिगर है ना ये 10 टू 20% होनी चाहिए थी हमारी इतनी बड़ी कंट्री के अंदर। और तभी अगर इंडिया की हमें कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करनी है तो उसके लिए हमें एजुकेशन का रिवॉल्यूशन लाना ही पड़ेगा, और वो भी गुड क्वालिटी एजुकेशन जो है रूरल एरियाज तक पहुंचानी होगी। गुरुकुल सिस्टम में हर एक किसी को जो है जो भी आना चाहता था उसको फ्री में एजुकेशन प्रोवाइड की जाती थी। इतना हाई प्रीमियम होने के बावजूद भी बच्चे विलिंग हैं पैसे देने के लिए, बच्चे विलिंग हैं लर्निंग के लिए, पर फिर भी हमने एलिटिस्ट बना रखा है अपनी एजुकेशन सिस्टम को, और यही सबसे बड़ी कमी है जो इंडिया को पीछे रखता है। इसीलिए हमें यहाँ पर इमेजिन करना होगा, सेंसिटिविटी लानी होगी, डिसेंट्रलाइजेशन करना होगा एजुकेशन का। जो पेडागॉगिक मटेरियल है, जो पढ़ाई का मटेरियल है ना, अच्छा मटेरियल है, वो सबके लिए एक्सेसिबल कराना होगा, नेशनल लैंग्वेजेस में एक्सेसिबल कराना होगा, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है अच्छी से अच्छी चीज़ों को, बुक्स को पढ़ सकें। और देखिए एक बड़ी, बहुत बड़ी समस्या, एक बहुत बड़ी जो प्रॉब्लम फेस करते हैं ना हिंदी मीडियम के बच्चे, लोग जो आपके बाकी मीडियम्स के बच्चे हैं वो फेस करते हैं कि अच्छी बुक्स जो है वो लोकल लैंग्वेजेस में अवेलेबल नहीं है। इसी वजह से हमारी जो एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत ख़राब है, यहाँ पे आउटकम्स हमारे इसीलिए ख़राब हैं। स्टेट को एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी बियर करनी होगी जहाँ पे हम डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करें, जिससे कि हर नीडी स्टूडेंट तक लैपटॉप या स्मार्टफोन का एक्सेस किया जा सके, एक्सेस जो है पहुँचाया जा सके। कैंपसेस जो है इस वक्त डेसोलेट और एम्प्टी और इनएक्टिव हो गए हैं। एस्टिमेट ये है कि कोविड नाइन्टीन जो है सीजनल होगा और हर, हर दूसरे साल या तीसरे साल जो है रिकवर हो सकता है। इसीलिए इंस्टीट्यूशंस को रीओपन करते वक्त भी बहुत ज़्यादा कॉशन बरतन, बरतना होगा। ऐसे में हम ब्लेंडेड मोड ऑफ एजुकेशन को यूज़ कर सकते हैं, ये अनअवॉइडेबल है। ऑनलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर जहाँ तक पॉसिबल हो सके वहाँ तक हमें बिल्ड करना होगा और जल्दी से जल्दी बिल्ड करना होगा। लेबोरेटरी का जो कॉन्टैक्ट है वो लिमिटेड हो और इंस्ट्रक्शन जो है इंडिविजुअल मेंटरिंग के साथ साथ हो। इंडिविजुअल जब मेंटरिंग होती है तो हमारे अंदर बेस्ट जो है निखर के सामने आता है। इसीलिए हमें नए पीडागोगिक पैराडिम को डिज़ाइन करना है, जिससे कि हमारा जो एजुकेशन है वो एक रिवॉल्यूशन के रूप में आ, आ सके और लोगों को अच्छे से अच्छा एक्सेस मिल सके एजुकेशन का।
तो ये आर्टिकल है आपका साइंस वर्सेस नॉनसेंस। यहाँ पे आपको याद होगा कि पतंजलि आयुर्वेद ने रिसेंटली क्लेम किया था कि उन्होंने जो है कोविड का क्योर डिस्कवर कर लिया है और कोरोनिल के नाम से दवाई निकाली थी। वो दवाई जो है लॉन्च करते वक्त उन्होंने कहा कि हमने क्लिनिकल ट्रायल्स किए हैं जिसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए हैं। जिन, जितने लोगों ने जो डिजीज़ ली, जितने लोगों ने जो ड्रग लिया है उसमें से 65% उन्होंने बोला था कि वो रिकवर कर गए हैं। अब ये जो इन्होंने क्लिनिकल ट्रायल किया था वो कंपनी ने कहा कि वो निम्स में शायद किया गया था जयपुर के अंदर। अब फिलहाल ये इमर्ज ये हुआ है कि कंपनी ने मिसरिप्रेजेंट किया है ड्रग की एफिकेसी को, क्योंकि जब भी आप क्लिनिकल ट्रायल करते हैं तो उसका जो है पब्लिक स्क्रूटनी होती होती है, साइंटिफिक स्क्रूटनी होनी कंपलसरी है, मतलब करना ही चाहिए। तो क्लिनिकल ट्रायल जो टेस्ट किया गया था उसमें 45 लोगों को ड्रग की दिया गया था और 50 लोगों को जो है प्लेसिबो दिया गया था। अब ये जो 45 लोगों को जिनको ड्रग दिया गया था इसमें से 31 लोग जो है क्योर हो गए, बट जिन 50 लोगों को जो है ड्रग नहीं दिया गया था उसमें से भी 25 लोग जो है क्योर हो गए। तो डिफरेंस कितना बचा, यहाँ पे 5 एक्स्ट्रा हैं तो 5 यहाँ से घटा दीजिए, यहाँ से घटा दीजिए तो कितना हुआ 26। सिर्फ एक एडिशनल पर्सन का जो है विद विद ड्रग इम्प्रूवमेंट आया, जो कि हार्डली कोई इम्प्रूवमेंट है, मार्जिनल इम्प्रूवमेंट है, मेजरेबल इम्प्रूवमेंट नहीं है। उसके अलावा जो ट्रायल किया गया था बहुत कम नंबर लोगों के ऊपर किया गया था। फिर जो ट्रायल किया गया था वो माइल्डली सिम्टोमेटिक लोगों के ऊपर किया गया था, तो सिम्टोमेटिक लोग और असिम्टोमेटिक लोग तो अपने आप ही क्योर हो जाते हैं। जो ट्रायल की एफिकेसी आती है ना वो बहुत ज़्यादा जो बीमार है उसके ऊपर ड्रग का अगर टेस्ट किया जाए तो वहाँ से आती है। उसके अलावा मेजरेबल चेंजेस होने चाहिए। तो इसीलिए जो क्लेम्स हैं वो कि सारे सातवें दिन सारे लोग रिकवर कर गए, वो जो है स्क्रूटनी, साइंटिफिक स्क्रूटनी को तक नहीं टिक सकते, टिक रहे हैं। उसके अलावा जो डॉक्टर्स जिन्होंने ट्रायल लिया था ना तो उन्होंने कोई उन्होंने जो है ट्रायल रजिस्ट्री प्रोसेस में रजिस्टर्ड तो किया था, पर उन्होंने कोई पब्लिश नहीं किया रिजल्ट को, ना ही रिजल्ट को जो है पीयर रिव्यू के लिए सबमिट किया। इसीलिए कंपनी का जो क्योर है, कंपनी का जो क्लेम है कि क्योर है, ये एक सबवर्जन है साइंटिफिक प्रोसेस का, साइंटिफिक प्रोसेस के बेसिस पे ये क्योर जो है आप नहीं कह सकते इसको। एच सी क्यू का भी को भी इसी तरह से एक वंडर ड्रग के रूप में बोला गया था। इवन आई सी एम आर ने इसको जो है एक्सेप्ट किया था और अपने फ्रंटलाइन वर्कर्स को दिया था। बहुत सारे लोगों ने इसको अपोज किया कि एच सी क्यू इतना इफेक्टिव नहीं है। मैं तो उसके बावजूद भी एच सी क्यू को हटाने के लिए एक प्रॉपर स्टडी की गई थी। तो इसीलिए जब हम साइंटिफिक प्रोसेस की बात करते हैं तो वहाँ पे मेथड कौन सा डिप्लॉय किया गया है उसको स्क्रूटनी, उसकी स्क्रूटनी की जाती है साइंटिस्ट के द्वारा, जिससे कि पब्लिक जो है ट्रस्ट को रीइंफोर्स किया जा सके साइंटिफिक असेसमेंट में। कोई भी दवाई जो है बिना टेस्टिंग के प्रॉपर तब तक हम क्लेम नहीं कर सकते। दवाइयों की प्रॉपर टेस्टिंग होनी चाहिए। ये स्पेसिफिकली जब ऐसी चीज़ हो जहाँ पे पब्लिक हिस्टीरिया जनरेट हो सकता है। अब देखिए जो हमारी रेगुलेटरी सिस्टम है उसमें सेफ और एफिकस ड्रग को डेवलप करने के लिए क्लिनिकल ट्रायल्स को से पास करना ज़रूरी होता है। बट प्रॉब्लम ये है कि हमारे जो इंस्टीट्यूट जो ऑल्टरनेटिव मेडिसिन हैं, जैसे कि आयुर्वेदा हो गया, फिर होम्योपैथ हो गई, फिर हमारी जो यूनानी हो गई, ये सारी चीज़ों की अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एक प्रॉपर सिस्टम नहीं है जिससे कि ड्रग की एफिकेसी टेस्ट की जा सके। तो अगर हम ऐसा नहीं करते हैं, अगर हम प्रॉपर इतनी स्ट्रिंजेंट साइंटिफिक एफिकेसी नहीं लाते हैं इन अपने ऑल्टरनेट मेडिसिन सिस्टम में, तो ये जो है क्रिमिनल नेग्लिजेंस की तरह भी काम कर सकता है, क्योंकि कभी-कभी स्पूरियस ड्रग्स जो है फेक ड्रग्स मार्केट किए जा सकते हैं, जिससे फाइनली गेन होगा उन लोगों का जो लोग मार्केटिंग कर रहे हैं, बट अल्टीमेटली जो, जो लोग इस ड्रग पे डिपेंडेंट हैं उनके ऊपर जो है बहुत सीरियस इम्प्लीकेशंस हेल्थ को लेकर के हो सकते हैं। तो हेल्थ के मामले में कोई कोताही नहीं बरतनी चाहिए और टाइम आ गया है कि हम ये जो अपनी ऑल्टरनेट मेडिसिन सिस्टम है, अगर इसको हमें वर्ल्ड लेवल पर प्रमोट करना है तो इसकी हमें जो है प्रॉपर क्लिनिकल और साइंटिफिक ट्रायल्स करने ज़रूरी होंगे। इनको रिगरस स्क्रूटनी में डालिए और जो भी चीज़ अच्छी हो उसको आप नो डाउट इंप्लीमेंट कीजिए, बट हाँ स्क्रूटनी करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे हेल्थ की बात हो रही है, यहाँ पे कोई मजाक नहीं हो रहा है, ये अदरवाइज जो है क्रिमिनल नेग्लिजेंस के रूप में अमाउंट होगा। तो आज के डिस्कशन में इतना ही। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलें। Thanks a lot and have a good day.